नमस्ते दोस्तों, आपका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel PoojaGharsansar में। दोस्तों, आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत लाभप्रद साबित होगा यदि आप निसंतान हैं और आपको जल्द से जल्द संतान सुख चाहिए। कई सारे लोग डॉक्टर के चक्कर लगाकर, मेडिसिन्स खाकर, सारे उपाय करके थक चुके हैं और फिर भी आपको बच्चा नहीं हो रहा है, आप निसंतान हैं तो आप ज़रूर एक बार ये टोटका करें। बहुत सारे पुराने ज़मानों से बुजुर्गों का मानना है और ये बहुत ही ज़्यादा सही टोटका है। जिन्होंने भी ये किया है उनको गर्भधारण हुआ है। इसी वजह से मैंने सोचा आपके साथ भी ये शेयर करती हूँ और शायद हो सकता है आप पे ये बहुत ही अच्छा लाभप्रद साबित हो। तो I really hope कि आप जल्द से जल्द प्रेगनेंसी कंसीव कर पाएँ। इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना क्योंकि एक भी स्टेप मिस ना करना ताकि आपको गलत रिजल्ट ना मिले। आप जल्द से जल्द प्रेगनेंसी कंसीव करो। इसके लिए पूरा वीडियो को देखना विस्तार रूप से। मैं बहुत ही अच्छे से और डिटेल में आपको इस वीडियो में बताऊंगी कि आपको क्या करना है। दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है, जो पहली बार चैनल को देख रहे हैं वो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को ऑन कर दे ताकि ऐसे ही मोर लेटेस्ट और इन्फॉर्मेशन से भरपूर वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें प्रतिदिन और आप जल्द से जल्द गर्भधारण कर ले। दोस्तों दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको क्या करना है, जो उपाय मैं बता रही हूँ, कई बार होता है कि दुआएं बहुत काम कर जाती हैं दवाओं के कंपेयर में। अगर दवाएं नहीं काम कर रही हैं तो दुआ करिए, दुआ बहुत ही ज़्यादा अच्छी साबित होती है और बहुत जल्दी किसी किसी को लग जाती है। तो आज जो मैं टोटका बताने वाली हूँ उसमें आपको क्या करना है कि जो बड़ के पत्ते होते हैं उसको आपको घर पे लेके आना है। टोटल ग्यारह पत्ते आपको बड़ के लेके आनी है। पत्तों में कहीं पे भी कट नहीं होना चाहिए, बिल्कुल साफ सुथरा और बड़े आकार का पत्ता होना चाहिए। जो बड़े आकार के पत्ते आपको दिखते हैं वैसे ही पत्ते तोड़ना। ग्यारह पत्ते आप घर पे लेके आना बड़ के, इसको अच्छे से धो के साफ कर लेना, पानी इससे पोंछ लेना आप किसी सूती कपड़े से। और ये जो ग्यारह पत्ते हैं इन पे आपको सरसों का तेल लगाना है। सरसों का तेल आपको दोनों साइड लगाना है। अच्छे से उंगली से सरसों का तेल आप फैला दीजिए पत्तों के ऊपर, बहुत ज़्यादा नहीं लगाना है, बस आपको एक कोटिंग के जैसे करनी है। और उसके बाद आप किचन में एक साफ़ सुथरा तवा लीजिए और उसको गरम करिए। गरम यानी गुनगुना करना है, बहुत ज़्यादा गरम नहीं करना है। लो फ्लेम पे ही आपको तवा चढ़ाना है। इन पत्तों को आपको सेकना है दोनों तरफ से, ग्यारहों पत्तों को। उसके बाद इन पत्तों को आपको ठंडा कर लेना है। इसके बाद जिस समय आपकी पीरियड आती है उसी समय आपको ये सारे उपाय करने हैं। तो पीरियड जब भी आपकी आती है तब आप किसी से ये चीज़ें करवा सकती हो, लेकिन बहुत ज़्यादा लोगों को ये सारी चीज़ें बताने की ज़रूरत नहीं है। घर में भी किसी की मदद ले सकते हैं अगर आपको किचन में जाना अलाउ नहीं है तो। अगर किचन में जाना अलाउ है तो भी आप पीरियड के टाइम पे ये आप खुद से भी कर सकते हैं। उसके बाद आपको क्या करना है कि इन पत्तों को ठंडा कर लीजिए और सूती कपड़े में इनको लपेट दीजिए।
लपेटने के बाद इतना बड़ा आपको सूती कपड़ा लेना है जो आपके पेट पे अच्छे से बांधने में काम आ जाए। और आपको जिस समय आप सोते हो रात में तो आपको नाभि के नीचे जहाँ पे आपका बच्चेदानी होता है वहाँ पे आपको इसको बांध लेना है। आपको तीन दिन ये करना है दोस्तों, रात में बांधना है, सुबह खोल के रख दीजिए किसी किसी भी सुरक्षित स्थान पे। आपको दूसरे दिन भी ऐसा ही करना है, तीसरे दिन भी ऐसा ही करना है। लगभग पूरे पीरियड में पहले दिन से लेकर तीसरे दिन तक आपको यही करना है। उसके बाद इन पत्तों को आप फेंक सकते हो और ये पत्ते फिर काम में नहीं लाना है। इसके बाद आपको क्या करना है दोस्तों, जब आपके पीरियड बिल्कुल ख़त्म हो जाते हैं उसके बाद बाल वाल धो लेना है और उसके एक दिन बाद आपको आपके पति के साथ रहना है कांटेक्ट में। एक दिन बीच करके कांटेक्ट में रहना है, इससे आपको बहुत जल्दी गर्भधारण हो जाएगा। इवन मेरे फैमिली में भी एक दो लोगों ने ये नुस्खा अपनाया है, बहुत पुराने ज़माने से इसकी मान्यता है और इससे उनको भी कंसीव हुआ है। इसी वजह से मैंने सोचा कि आपको भी ये ज़रूर बताना चाहिए कौन से उपाय किनको लग जाते हैं, ये कोई भी अनुमान नहीं लगा सकता है। तो आप अगर इन चीज़ों पे विश्वास रखते हैं तो बिल्कुल श्रद्धा भक्ति से ये भी करें और इसका लाभदायक फल आपको ज़रूर मिलेगा फ्रेंड्स। कभी-कभी दुआएं बहुत काम आ जाती हैं और ऐसे कुछ घरेलू उपाय भी बहुत काम आ जाते हैं। और ये बहुत पुराने ज़माने में जब दवाइयाँ नहीं होती थी उस समय वैद्य हकीम इस तरीके की भी ट्रीटमेंट दिया करते थे, जिससे कि जल्द से जल्द गर्भधारण हजारों महिलाओं को हो चुका है। तो बहुत मानी हुई ये मान्यता है, इसको आप ज़रूर अपने प्रयोग में लाइए। और अगर इससे बेस्ट रिजल्ट आपको मिलता है और प्रेगनेंसी जल्द से जल्द कंसीव होती है तो हमारे चैनल पे अपना अनुभव ज़रूर शेयर करिए, ताकि हम दूसरों को भी ये जानकारी ज़्यादा से ज़्यादा मुहैया कराएं और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक फ़ायदेमंद जानकारी पहुंच पाए। अगर आपको फ्रेंड्स इस वीडियो से रिलेटेड कुछ भी पूछना है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। वीडियो पसंद आई है तो लाइक कर दीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करिएगा ताकि किसी भी ज़रूरतमंद तक ये वीडियो पहुंच जाए। और फ्रेंड्स चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर ऑन कर दें ताकि आपको ऐसे ही अच्छे वीडियोस के नोटिफिकेशन इन्फॉर्मेशन से भरपूर मिलती रहे। फ्रेंड्स आज के लिए फ़िलहाल इतना ही, मिलते हैं फिर से एक नए वीडियो में एक नई टॉपिक के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए दोस्तों, टेक केयर, नमस्कार।